Hello everybody, welcome to DSguruji. Computer test हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं। computer test का ये चौथा लेक्चर है। आपने इससे पहले के लेक्चर आपने देखे होंगे। टोटल 625 क्वेश्चन हमें करने हैं और इसके आगे क्वेश्चन हम कर चुके हैं। 630 से आज हम स्टार्ट करेंगे और आगे तक जाएंगे। आपको पता है हमारे computer के जो क्वेश्चन हैं उनसे डायरेक्ट क्वेश्चन sanganak का भी एग्जाम हुआ था, उसमें भी बने हैं। तो आप देख सकते हैं हर प्रकार के क्वेश्चन हमने स्टेट में लिए हैं। ऐसा नहीं है आप छोटे लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, छोटे इन the sense जैसे मान लो पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम है, वहाँ पर जो computer के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुत छोटे टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पटवारी में उससे बड़े टाइप के पूछे जाते हैं। उसके बाद अगर सूचना सहायक आता है तो उससे थोड़ा और लेवल हाई हो जाता है। टीचर्स का एग्जाम होता है उसके लिए भी computer के प्रश्न है। तो ये एक ऐसा test है जो जिसमें सभी लेवल के प्रश्न होंगे, तो ताकि आपको कोई सा भी एग्जाम दो तो दिक्कत ना हो। तो इस प्रकार से लाभदायक ये test है। फिलहाल स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपका है, computer प्रिंटर किस प्रकार के डिवाइस है? आप सबको पता है computer प्रिंटर जो होता है आउटपुट डिवाइस होती है। और आउटपुट डिवाइस जो है मैंने बड़ी अच्छी तरीके से आपको समझा रखी है, वीडियो लेक्चर्स में आप जाके देख सकते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है। अगला प्रश्न है, किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए कौन सी कुंजी दूसरी कुंजी के साथ संयोजन में प्रयुक्त की जाती है? दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है, ऐसे प्रश्न जो है ना वो आपके गलत ज़्यादा होते हैं। कारण यह है कि ऐसे प्रश्न होते ही अटपटे हैं। अब मैं एक बात बात को बता देता हूँ, कौन सी कुंजी दूसरी कुंजी के साथ। अभी आप सोचेंगे सर आप इस पर क्यों टाइम दे रहे हैं, तो बहुत ईजी है, कंट्रोल की कुंजी होती है। लेकिन आप यहाँ पे देखिए चौथा फंक्शन, फंक्शन भी तो दबाते हैं ना। अब जैसे मान लो आपने कंट्रोल दबाया, कंट्रोल प्लस फंक्शन फोर दबाते हैं तो कुछ और आता है। ऐसे बहुत सारी कीज के साथ अपन फंक्शन दबाते हैं तो अलग अलग कमांड रन हो जाती है, आपको पता होगा। तो यहाँ पे आंसर तो फंक्शन भी होना चाहिए, फिर कंट्रोल ही क्यों लग रखा है आंसर। दोस्तों यहाँ पर एक बात ध्यान देनी है, कंट्रोल के साथ अगर आप एल्ट एफ फोर दबाते हैं, अल्ट के साथ, कंट्रोल के साथ, फंक्शन के साथ, ऐसी अलग अलग कीज होती है, वो क्या होती है संयोजन से काम करती है। लेकिन यहाँ पर फिलहाल इन्होंने आंसर में कंट्रोल को माना है, तो ए आंसर यहाँ पर सही है इसका। और फंक्शन यहाँ पर सही इसलिए नहीं है क्योंकि फंक्शन की कुंजी के साथ नहीं दबाया, संयोजन से नहीं दबाया जाता। फंक्शन पर्टिकुलरली भी कमांड दे सकता है अपने बिना किसी कुंजी के संयोजन के साथ ही। जबकि होता ये कंट्रोल जो होता है उसके साथ कुछ और कुंजी का संयोजन किया जाएगा तभी वो कमांड फॉर्म में काम करेगा, है कि नहीं है? समझ आई बात? इसलिए यहाँ पे कंट्रोल सही आंसर है। अगला प्रश्न अपना है, किस प्रकार के सस्ते कैमरे होते हैं जो computer के साथ लगे रहते हैं और इनका उपयोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो चैटिंग और लाइव वेब प्रसारण के लिए किया जाता है? दोस्तों आपको पता होगा इसे क्या कहते हैं, पहले इसको वेब कैम कहा जाता है, आजकल इसको फॉन्ट कैम कहने लग गए हैं। तो दो प्रकार प्रकार के इसके नाम हो गए, एक तो वेब कैम, एक है फॉन्ट कैम। तो वेब कैम यहाँ पे आंसर है, तो वेब कैम इसको ध्यान से रख लेना, लेकिन यहाँ पर फॉन्ट कैम भी आजकल इसका नाम प्रचलन में आया है।
अगला प्रश्न अपना है, ग्राफिकल यूजर एनवायरनमेंट में स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में कौन सी डिवाइस प्रयोग में लाई जाती है? दोस्तों ग्राफिकल यूजर एनवायरनमेंटल प्रश्न बनता है जीयूआई का, ग्राफिकल यूजर एनवायरनमेंटल कहें या ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कहें, बात एक ही जगह पर आके अटकती है। तो ऐसी कौन सी डिवाइस है जिससे ये करने में आसानी होती है, प्रयोग में लाई जाती है? जॉयस्टिक या कीबोर्ड या ट्रैक बॉल या माउस। दोस्तों आपको ग्राफिकल यूजर इंटरफेस जैसे मान लो ये आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये सब आपको क्या दिख रहा है, ये जीयूआई तो दिख रहा है। अगर मान लो यहाँ पर ये फोल्डर है, इसको क्लिक करना है तो किसके बटन को लाएंगे, पहले माउस को लाएंगे। इस प्रकार का माउस दिखता है अपना, माउस को लाके डबल क्लिक करते थे फोल्डर क्या होता है, ओपन हो जाता है ना। तो इसी प्रकार से क्या काम आता है, माउस यहाँ पर अपना काम आता है, ठीक है। निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? दोस्तों यहाँ पर थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन है, ऐसे मत देखिए इसको। ऑप्शन इसके देखिए, प्रिंटर, टच स्क्रीन, मॉनिटर और प्लॉटर। अब आपको दिख रहा होगा प्रिंटर क्या है, आउटपुट है, टच स्क्रीन क्या है, touch touch screen is the output device, मैंने आपको पढ़ाया था। मॉनिटर भी आउटपुट डिवाइस है, प्लॉटर भी आउटपुट डिवाइस है। आंसर इसका टच स्क्रीन दे रखा है, लेकिन क्वेश्चन पढ़िए, आउटपुट डिवाइस नहीं है तो फिर क्या हो गया, तो सारे आउटपुट है। मोबाइल का स्क्रीन हो या computer का मॉनिटर स्क्रीन हो, बात तो बराबर ही है। टच स्क्रीन भी आउटपुट डिवाइस होता है। सीधी सी बात सुनिए मेरी बात, टच स्क्रीन आउटपुट और इनपुट डिवाइस दोनों होता है, मैंने बताया था आपको, आउटपुट और इनपुट डिवाइस दोनों होगा। तो यहाँ पे बाकी जो तीन दे रखे हैं ऑप्शन में वो आउटपुट ही डिवाइस है, इनपुट नहीं है। तो सही आंसर इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो टच स्क्रीन हो जाएगा। टच स्क्रीन इसलिए हो जाएगा क्योंकि वो आउटपुट के साथ साथ इनपुट डिवाइस भी है, लेकिन प्रश्न में पूछा गया है तो इस प्रकार से इसको समझना जरूरी है। इस प्रकार के प्रश्न आएंगे आपके, ठीक है ना, तो वहाँ कंफ्यूज मत हो जाना। माउस सामान्यतः बाण एरो के आकार में दिखाई देता है, मार्कर, मीटर, माउस के जैसे ही दिखाई देता है दोस्तों, ये भी आ, क्या बोलते हैं इसको, पॉइंटर भी। व्यक्तिगत computer हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस का उपकरण कौन सा होता है? व्यक्तिगत कंट्रोल के लिए सबसे साधारण वैसे देखा जाए तो ये ऐसे प्रकार के क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, लेकिन इनमें कोई खास लॉजिक नहीं होता। साधारण क्या है, कुछ भी खरीद के लिए आओ, सीडी ले आऊंगा, मेरे लिए वो साधारण है। लेकिन यहाँ पे फ्लोपी दे रखा है, इसका कारण मैं आपको बताता हूँ फ्लोपी क्यों दे रखा है। फ्लोपी इसलिए दे रखा है, फ्लोपी सबसे कम स्टोरेज वाली डिवाइस है और सस्ती आती थी पहले, इसलिए फ्लोपी दे रखा है। अगला प्रश्न है, computer के निम्न में से कौन से डिजिटल इनपुट डिवाइसेज उपकरण है? दोस्तों डिजिटल यहाँ पर ऑप्शन में दे रखे हैं डिजिटल, कामकोडर, माइक्रोफोन, स्कैनर और सभी। computer के निम्न में से कौन से डिजिटल इनपुट डिवाइस उपकरण है? इनपुट डिवाइस दोस्तों होते हैं जो होता है माइक्रोफोन होता है, स्कैनर जो होता है वो भी इनपुट डिवाइस होता है, डिजिटल कामकोडर। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, सभी जो है इसके इनपुट डिवाइस है। एक विक्रेता क्लर्क चेक आउट काउंटर पर किसी चीज का टैग स्कैन कर रहा है, बजाय इसके कि सिस्टम में कोडिंग, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, कोइंग करना वह डैश डैश का प्रयोग कर रहा है। बेसिकली इस क्वेश्चन का जो समझने वाली इबारत है ना, वो यही है कि उसने स्कैन किया, एक कस्टमर ने स्कैन कर रहा है तो वो किस डिवाइस का प्रयोग कर रहा होगा। दोस्तों इनपुट डिवाइस होती है उसका ही तो प्रयोग होता है स्कैनिंग के लिए। आप कोई भी चीज़ इनपुट करते हैं, स्कैनिंग के थ्रू भी तो इनपुट ही ले रहे हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, उस डिवाइस का नाम है। यहाँ पर इनपुट ऑटोमेशन कोई शब्द नहीं है, इनपुट डिवाइस होता है, इनपुट ऑटोमेशन का आंसर नहीं होता है। इसका सही आंसर है सोर्स डाटा ऑटोमेशन, यानी वो डाटा जो होता है उसको ऑटोमेट कर रहा है और उसके थ्रू पे इनपुट ले रहा है। तो यहाँ पर जो इनपुट ऑटोमेशन लिखा हुआ ना, इसको ऊपर नहीं जाना है, डिवाइस वो इनपुट डिवाइस है, ठीक है, लेकिन उस डिवाइस का नाम क्या है, उस डिवाइस का नाम है data source data automation. Data input करने के लिए बार बार प्रयोग में आने वाला हार्डवेयर का भाग क्या कहलाता है? दोस्तों बार बार प्रयोग में आने वाला हार्डवेयर का भाग, ये ध्यान से देखिए, हार्डवेयर का भाग लिखा हुआ है तो यानी ये हार्डवेयर होगा। तो कीबोर्ड क्या होता है? हार्डवेयर होता है, इनपुट डिवाइस भी है, सही है। ए आंसर अपना सही है। बी देखते हैं, फ्लॉपी डिस्क नहीं, ये नहीं होता है, बार बार नहीं आता ये, बार बार तो अपना कौन सा आता है, कीबोर्ड ही आता है। तीसरा है सी, सी तो दोस्तों कर्सर दिया हुआ है, कर्सर क्या है ध्यान से देखिए, कर्सर जो होता है वो आपके माउस जब कनेक्ट करते हैं तो वहां पे दिखता है, वो हार्डवेयर नहीं है, वो सॉफ्टवेयर का ही पार्ट होता है कर्सर। हार्डवेयर तो आपका यहाँ माउस लिखा होता है तब मानते अपन, कर्सर कर्सर तो आपको अंदर दिख रहा है ना, तो इस वजह से उसको अपन छू नहीं सकते, जिसको अपन छू नहीं सकते वो हार्डवेयर नहीं होता है, वो सॉफ्टवेयर होता है। तो कर्सर अपना सॉफ्टवेयर हो गया यहाँ पर। और डी में तो वैसे ही इन्होंने सॉफ्टवेयर लिख रहा हुआ है, तो सॉफ्टवेयर तो हो नहीं सकता जब पूछा है क्वेश्चन में हार्डवेयर का भाग है तो। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, कीबोर्ड। इस प्रकार से आपको लॉजिक बिठाना होगा तब जाके क्वेश्चन आपका सही होगा, नहीं तो आपको सारे क्वेश्चन के जो ऑप्शन है ना वही सही लगने लग जाएंगे। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसको स्क्रीन या मॉनिटर भी कहा जाता है? दोस्तों हार्ड डिस्क को, स्कैनर को, डिस्प्ले को ही कहा जाता है। तो ट्रैक बॉल का एक उदाहरण है दोस्तों, ट्रैक बॉल जो होती है वो पॉइंटिंग डिवाइस होती है। इंफॉर्मेशन इनपुट करने के लिए आप माउस जैसे डेटा का यूज करते हैं, आउटपुट डिवाइस का, इनपुट डिवाइस का यूज करते हैं दोस्तों। माउस जैसे जैसे किसका जैसे करते हैं, इनपुट डिवाइस की तरह ही तो करते हैं माउस का यूज। माउस के दाएं बटन पर क्लिक करने से क्या दिखाई देता है दोस्तों? विशेष मेन्यू निकल के आता है एक प्रकार का, जिससे क्या होता है उसमें होता है सॉर्ट करना है, व्यू कैसा हो रहा है, सब प्रकार का जानकारी आ जाती है, ओपन करना है, क्या करना है।
अगला प्रश्न अपना है दोस्तों, निम्न में से एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। एक बात मैं आपको बता दूं, जब भी आप ये पढ़ें तो इसको ध्यान से पढ़ लेना, इनपुट की जगह आउटपुट मत पढ़ देना। ए तो स्कैनर है, स्कैनर क्या है? इनपुट डिवाइस है स्कैनर, तो प्रिंटर नहीं है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट भी नहीं है, मॉनिटर भी नहीं है, तो स्कैनर ही आंसर इसका हो जाएगा। कंट्रोल और शिफ्ट किस प्रकार की कुंजी है? दोस्तों कंट्रोल और शिफ्ट मॉडिफायर कुंजी है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है, अपने यहाँ पे प्रश्न आया था कंट्रोल के बारे में। निम्न में से किस तरह के वर्ग में कीबोर्ड शामिल होता है? दोस्तों output device, input device, printer device, storage device. Input device होता है प्रिंटर, पता है आपको। आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करके आप डेटा कर लेते हैं। आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करके आप डेटा को जो होता है व्यू या प्रिंट कर सकते हैं। प्रिंटर भी तो आउटपुट डिवाइस ही होता है अपना।
computer में computer के लिए ग्राफिकल इमेज और पिक्चर निम्न में से कौन डाल सकता है? दोस्तों ग्राफिक इमेज और पिक्चर जो है प्रिंटर, माउस, स्कैनर। computer के लिए ग्राफिक्स इमेज और पिक्चर निम्न में से कौन डाल सकता है, यानी इनपुट करना है, ध्यान से देख लेना। तो यहाँ पर स्कैनर जो है आंसर होगा। अगला प्रश्न अपना है, तो इस प्रकार से आपको देखना है, लॉजिक बनाना है, नहीं तो ये सारे प्रश्न समझ में नहीं आएंगे एग्जाम में। कर्सर की मौजूद स्थिति के बाईं ओर एक कैरेक्टर को डिलीट करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है बाईं ओर, बाईं ओर अगर आपको डिलीट करना है, कर्सर की स्थिति के बाईं ओर करना है डिलीट, तो क्या करना पड़ेगा आपको? बैक स्पेस दबाना है, और दाईं ओर करना है तो डिलीट दबाना है, ठीक है ना। इन कुंजियों से नंबर जल्दी टाइप किए जा सकते हैं। दोस्तों न्यूमेरिक पैड की जो कुंजियाँ होती है ना, साइड में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और फिर जीरो, वो न्यूमेरिक पैड होता है, उससे जल्दी नंबर टाइप हो जाते हैं, पता होगा आपको। निम्न में से किसका प्रयोग हाथ से लिखे या मुद्रित टेक्स्ट को डिजिटल इमेज बनाने के लिए किया जाता है? दोस्तों स्कैनर ही होता है वो। मॉनिटर की डिस्प्ले के आकार को कैसे मापा जाता है? मॉनिटर के डिस्प्ले के आकार को कैसे मापा जाता है? दोस्तों हॉरिजॉन्टली, वर्टिकली, डायनागोली, डायगोनली। बेसिकली ये होता है मॉनिटर की जो स्क्रीन है ना, वो इस प्रकार की स्क्रीन होती है, ठीक है, ये स्क्रीन है, और ये ऐसे वर्टिकली भी नहीं होती, ऐसे हॉरिजॉन्टली भी नहीं नापते, इसको नापते हैं हम ऐसे, ठीक है ना। तो उसकी जो लंबाई है ना वो इस प्रकार से नापी जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से नापी जाएगी तो कितनी हो जाएगी ये, डायगोनली हो जाएगी। अगला प्रश्न है, मॉनिटर का रेजुलेशन कितना जितना अधिक हो स्क्रीन कम साफ रहेगी, पिक्सल एक साथ पास पास आ जाएंगे, पिक्सल और अधिक अलग अलग हो जाएंगे, पिक्सल उतने ही अधिक होंगे। दोस्तों जितना ज़्यादा रेजुलेशन होता है उतना ज़्यादा पिक्सल होते हैं, और जितने ज़्यादा पिक्सल होते हैं उतने ज़्यादा ही आपको पैसे स्क्रीन के देने पड़ते हैं। हाई रेजुलेशन स्क्रीन वाले मोबाइल जो है महंगे आते हैं, आपने देखा होगा। सबसे ज़्यादा प्रयोग में आने वाली पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस कौन सी होती है? दोस्तों माउस ही सबसे ज़्यादा प्रयोग में आता है, ट्रैकबॉल, स्कैनर, माउस, माउस यहाँ पर सही आंसर है। टच पैड भी आने लग गए लेकिन वो लैपटॉप में आते हैं, computer में नहीं आते। माउस के दो मानक बटनों के बीच स्थित व्हील का प्रयोग होता है। सेलेक्ट आइकनों को क्लिक करने के लिए नहीं हो तो अगल बगल के जो होते हैं ना बटन, उनको जैसे हम करते हैं। स्क्रॉल करना बिल्कुल सही आंसर है। स्क्रॉल करते हैं ऐसे ऊपर ले जाते हैं ना, ऐसे टच करके मैं ले रहा हूँ, उसमें क्या होता है उसको घुमाने से ले जाते हैं। अगला प्रश्न अपना है, सेकंड लास्ट प्रश्न है आज के वीडियो लेक्चर का। तीस प्रश्न हम रोजाना करते हैं। computer के लिए प्राथमिक आउटपुट डिवाइस कौन सी है? दोस्तों प्राथमिक आउटपुट डिवाइस तो मॉनिटर ही होती है, ये सबके साथ सब computer में आपको दिखती है। वह कौन सी डिवाइस है जो जानकारी एंटर करते हैं और computer के साथ कम्युनिकेट करने देती है? आउटपुट डिवाइस है।
सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर और इनपुट डिवाइस है। दोस्तों इनपुट डिवाइस जो है एंटर करती है, एंटर करती है लिखा हुआ है ना, तो इसका मतलब क्या है, इनपुट। तो आज का ये लेक्चर यहीं पे test इसको ख़त्म करते हैं। फिलहाल के लिए धन्यवाद, बना रहिए dsguruji के साथ।